हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Oppo Find N3 flip phone में आप लोग कैमरा प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक Oppo Find N3 flip phone है और इस फ़ोन में जो है आप लोगों को कैमरा प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है गाइस, आपका जो कैमरा है वो ओपन नहीं हो रहा है, या आपका जो कैमरा का जो ये सेटिंग्स वगैरह है वो आप लोगों ने ऑन ऑफ किया था तो यहाँ पर आपका जो कैमरा का सेटिंग है वो एकदम ख़राब हो गया है। ठीक है, मतलब कैमरे से रिलेटेड आप लोगों को कुछ प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। तो इस कैमरा प्रॉब्लम को आप लोग कैसे सॉल्व करोगे गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कैमरा प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है और यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस ऐप्स का, तो इस ऐप्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन होगा गाइस ऐप मैनेजमेंट का, सबसे पहला वाला ऑप्शन, तो इस ऐप मैनेजमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को कैमरा के एप्लीकेशन को ढूंढ लेना है गाइस। देख सकते हैं ये रहा, आप लोग यहाँ पर सर्च करके भी ढूंढ सकते हो और स्क्रॉल करके भी ढूंढ सकते हो। तो इस कैमरा के एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन होगा गाइस स्टोरेज यूसेज का, तो इस स्टोरेज यूसेज पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर एक क्लियर डाटा का एक ऑप्शन होगा, क्लियर डाटा पे क्लिक करेंगे। डिलीट का ऑप्शन आएगा गाइस, डिलीट पे क्लिक कर देंगे। ऐसा करते ही कैमरा का जो भी डाटा होगा, कैची फाइल्स वगैरह होगा, सेटिंग्स वगैरह होंगे, वो सब यहाँ पर से रीसेट हो जाएंगे और आपका जो कैमरा प्रॉब्लम है गाइस वो भी ज़रूर से सॉल्व हो जाएगा। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Oppo Find N3 flip phone में कैमरा प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।